नमस्कार किसान भाइयों, फिर से स्वागत है आपका आपके ही चैनल, आपके ही यूट्यूब परिवार में। तो देखिए, कल मैंने एक प्याज निर्यात के ऊपर एक वीडियो डाली थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि 20,000 टन के करीब जो है प्याज जो है bangladesh जाएगा। तो देखिए, उसके अंदर बहुत सारे कमेंट्स भी आए, उल्टे पुल्टे जितने भी हैं, तो उस कमेंट्स के ऊपर भी चर्चा करेंगे। और कल मैंने आपको एक चीज़ भी बोली थी कि bangladesh का पता है कि वो इंपोर्ट करेगी, लेकिन भारत का मुझे नहीं पता है कि भारत जो है किस तरीके से इंपोर्ट करने वाली है। मतलब उस चीज़ का तरीका नहीं पता था, क्योंकि कारण है कि प्याज जो है अपना बैंड है, बैंड होने के बाद में बैंड के अंदर ही मतलब जो सर्कुलर इशू रहते हैं उसके बीच में अगर सर्कुलर ना हटा करके अगर प्याज एक्सपोर्ट किया जाता है तो उसका जो तरीका होता है वो हमेशा अलग रहता है। नॉर्मल तरीका नहीं होता है कि मेरे मन में आया मैंने एक्सपोर्ट कर दिया, आपके मन में आया आपने एक्सपोर्ट कर दिया। वो सरकार का एक सिस्टम रहता है, उस सिस्टम से ही वो प्याज जो है निर्यात एक्सपोर्ट किया जाता है। तो चलिए किसान भाइयों, इसके ऊपर चर्चा करेंगे, साथ में कमेंट के ऊपर भी चर्चा कर लेंगे। लेकिन किसान भाइयों, चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और लगता हो वीडियो शेयर के लायक है तो शेयर करना भी मत भूलिएगा। तो देखिए, सबसे पहले कमेंट्स के ऊपर बात करते हैं कि जो कमेंट्स जो लिखते हैं, कई लोग तो बहुत सोच करके कमेंट्स लिखते हैं, लेकिन कुछ लोग जो है बिना सोचे समझे ही कमेंट्स लिख देते हैं। ऐसा लगता है जैसे कि शायद घर से वो परेशान है या फिर अपने आप से वो परेशान है या फिर दूसरों को परेशान करना चाहते हैं। तो देखिए, ये पहला कमेंट है, इनका नाम है संदीप जी। संदीप जी ने लिखा है, मोदी से पैसा लेकर के चैनल चलाते हैं। तो संदीप जी, सबसे पहले आपको एक चीज़ बोल देता हूँ जो अच्छी तरह आप सुनिएगा, खुद भी देखिएगा और दूसरों को भी दिखाइएगा, दूसरों को भी सुनाइएगा। मुझे ना तो संदीप जी पैसा देते हैं, ना ही मुझे मोदी पैसा देते हैं। मेरा जो आप वीडियो देख रहे हैं उस वीडियो में बनाने में भी मेरा खुद का पैसा और खुद की मेहनत लगती है, जो मैं इसलिए बनाता हूं कि किसानों को किसी न किसी तरह का बेनिफिट उनको मिलता रहे, उनके पास जो जानकारी है वो पहुंचती रहे, तो उनको कहीं ना कहीं किसी न किसी तरीके से उनको प्रॉफिट मिलता रहे। मेरा मेरा जो मोटिव जो है हमेशा यही रहता है कि मैं किसानों के किसानों के लिए जो इन्फॉर्मेशन अच्छी होती है, जिनसे किसानों को किसी तरह का कोई बेनिफिट मिल सके, उसी के लिए वीडियो बनाता हूँ, नहीं तो मुझे वीडियो बनाने की ज़रूरत नहीं है। और मोदी से पैसा लेकर के अगर मैं चैनल चलाता तो मैं और भी बहुत कुछ बोलता, और भी बहुत ज़्यादा कुछ बोलता, बहुत कुछ बोल सकता था, लेकिन मैं वो नहीं बोलता। मैं जो बोलता हूँ किसानों के सिर्फ फेवर के अंदर ही बोलता हूँ और उन्हीं के लिए मैं ये वीडियो बनाता हूँ। अगर आपको लगता हो कि मेरा चैनल मोदी जी से पैसा लेकर के अगर वीडियो बनाता है तो आप मेरा वीडियो मत देखिए, आप उन्हीं का वीडियो देखिए जो मोदी से पैसा लेकर के चैनल नहीं चलाते हैं। आज मैं मान लेता हूं कि मैं मोदी से पैसा लेकर के ही चलाता हूं अपना चैनल, इसलिए आप मेरा वीडियो देखना बंद कर दीजिए।
अब दूसरा जो है ये है कमलेश चौधरी जी का, सच में चालू होगा क्या निर्यात या फेक न्यूज़ तो नहीं है? तो देखिए कमलेश जी, मैं आपको बोलता हूँ ये फेक न्यूज़ नहीं है, ये न्यूज़ बिल्कुल सच्ची न्यूज़ है जो bangladesh गवर्नमेंट ने इंडियन गवर्नमेंट से ये परमिशन ली है और उसी परमिशन से जो है भारत से प्याज जो है bangladesh जाएगा। एक लिमिट के अंदर जो bangladesh ने लिमिट को पास की है बीस हज़ार टन के करीब, बीस हज़ार टन जो है प्याज जाएगा। ये कैसे जाएगा, कौन भेजेगा, ये वीडियो में मैं आपको आगे बताऊंगा, आप वीडियो में बने रहिएगा। और कमेंट्स करने के लिए कमलेश जी आपको धन्यवाद। सेकंड जो है वो भी उन्हीं का मॉफी जस के, उन्होंने भी यही लिखा है कि फेक न्यूज़ है। तो देखिए ये फेक न्यूज़ नहीं है मॉफी जी, क्योंकि मेरे को फेक न्यूज़ आपको देख करके मुझे कुछ नहीं मिलने वाला। अगर आपको ऐसा लगता हो कि वीडियो डाल करके मैं आपको वीडियो दिखाऊं और उससे मेरे को कोई ज़बरदस्त इनकम हो रही हो, तो ऐसा भी कुछ नहीं है। ऐसा नहीं है कि आपके वीडियो देखने से मैं कोई लखपति बनने वाला हूं या मुझे बहुत कुछ मिल जाएगा। मुझे कुछ नहीं मिलता इन वीडियो डालने से। आपको लगता हो कि मैं आपको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को वीडियो दिखाऊं तो मैं करोड़पति बनता हुआ चला जाऊंगा। आप मेरे चैनल का एनालिटिक देख लीजिए, आपको पता चल जाएगा कि मुझे इसमें क्या मिलता है और क्या नहीं मिलता है। और ये आखिरी जो कमेंट लेते हैं ये अंशुल जी का है। अंशुल जी ने लिखा है किसान कभी भी एकजुट नहीं होंगे। तो देखिए अंशुल जी, आपने जो लिखा है, अब मुझे नहीं पता आपने क्या सोच के लिखा है या फिर आप अच्छी तरह जानते होंगे, लेकिन मैं इतना ही बोलता हूँ, अगर किसान एकजुट नहीं होंगे तो वो हमेशा घाटे में रहेंगे, ये कड़वा सच है। इसीलिए जब भी कोई मुसीबत आती है, सबसे ज़्यादा जो बड़ी मुसीबत आती है वो किसानों पे ही आती है। अगर किसान एकजुट रह करके अगर काम नहीं करेंगे तो वो हमेशा ही घाटे में रहेंगे। तो फिर चाहे आप मोदी जी का नाम लीजिए या राहुल जी का नाम लीजिए, जो भी आएगा आपको घाटा ही देगा, फायदा आपको कोई नहीं देने वाला, ये निश्चित बात है। तो मैं किसानों को यही बोलूँगा, जो इन्होंने कमेंट लिखा है उसी का जवाब कि एकजुट होकर के अगर आप चलेंगे तो आपको कभी कोई नुकसान नहीं दे पाएगा। एक किसान अपने रास्ते पे जाएगा और एक किसान अपने रास्ते पे जाएगा तो मेरे हिसाब से कभी भी किसी को प्रॉफिट नहीं मिलने वाला। क्योंकि ये कमेंट्स से मतलब पता चलता है कि हर आदमी का जो दिमाग है बिल्कुल विपरीत एक दूसरे के चलता है। तो विपरीत चलाइए अपने दिमाग को, उससे फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन मिलकर के चलिए जिससे कि आप किसी भी लड़ाई को बड़ी जल्दी बड़ी आसानी से जीत सके। बाकी विचार किसानों का है, वो एक एकजुट रह मिलकर के करना चाहते हैं या फिर अलग-अलग तरीके से रह करके अपनी कमाई करना चाहते हैं। तो चलिए अब बात कर लेते हैं कि ये प्याज जो है निर्यात होगा कैसे। तो देखिए कल की वीडियो में जो मैंने आपको बोला था कि मेरे पास पूरी इन्फॉर्मेशन नहीं थी कि प्याज जो है कौन एक्सपोर्ट करेगा और कौन नहीं करेगा। तो देखिए सबसे बड़ी चीज़ बोल देता हूँ, देखिए एक्सपोर्ट से प्याज जब भी एक्सपोर्ट चालू कर देंगे ये लोग रमज़ान से पहले, तो देखिए प्याज में तो निश्चित बात है कि तेज़ी ज़रूर आएगी। लेकिन बात अब आती है कि जो निर्यात है, प्याज का जो एक्सपोर्ट है वो बांग्लादेश को करेगा कौन? तो देखिए इसके लिए सरकार की खुद की कुछ ऑर्गेनाइजेशंस हैं, वही प्याज को एक्सपोर्ट करेगी, आप या मैं नहीं कर पाएंगे। और बांग्लादेश में भी सरकार के ही जो बंदे हैं, उन्हीं की जो ऑर्गेनाइजेशन या फिर उनके जो खुद के इंपोर्टर हैं, वही इसको इंपोर्ट करेंगे। ऐसा नहीं है कि एकदम से जैसे नॉर्मली सर्कुलर ख़त्म होने के बाद में कोई भी प्याज जो एक्सपोर्ट करना चालू कर देता है, कोई भी एलसी खुलवा लेता है और प्याज को भेजना चालू कर देता है, वैसा नहीं होगा। सरकार खुद एक्सपोर्ट करेगी, जिससे कि उसको ध्यान रहे कि जितना उन्होंने बोला है उतना ही प्याज बांग्लादेश को भेजा गया है। तो देखिए आपको भी पता है बांग्लादेश के अंदर रमज़ान है और साथ में प्याज की जो रेटें हैं वहाँ बहुत ही ज़्यादा भारी चल रही है, मतलब 120 टका जो है क्रॉस कर चुका है। ये कल के वीडियो में बताया था आपको मैंने। इसी वजह से जो है सरकार खुद अपने ही किसी ऑर्गेनाइजेशन या फिर अपने ही अपने ही थ्रू जैसा वो चाहेगी, मतलब यूँ मान लीजिए कि सरकार खुद ही इसको निर्यात करेगी, एक्सपोर्ट करेगी। तो चलिए किसान भाइयों, ये न्यूज़ थी। कल के जो वीडियो वीडियो पे जो कुछ कमेंट आए उसके ऊपर भी चर्चा होगी और ये किस तरीके से प्याज निर्यात होगा ये भी मैंने आपको बता दिया। मिलते हैं किसान भाइयों अगले वीडियो में अगली कोई जानकारी या भाव के साथ में। तब तक के लिए जय जवान जय किसान।